हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू प्रिशान स्टूडियो आज हम बात करेंगे एक्सपीड देको मिनी 7W वाइफाइपन टैबलेट के बारे में आज करेंगे हम इसको अन्बॉक्स और साथ ही बताएंगे इसको कैसे आपके लैप्तॉप और आंड्रोड मोबल के साथ आप करेंट के साथ यह प्रोड़क्स आता है और यह रहा अपना टैबलेट लाइट वेट सिंपल नाइस पैकेजिंग पहले हम बाकी इसके साथ क्या क्या कि है इसके बारे में हम बात करेंगे कि अचिए यह जिसको बैटरी की या चार्जिंग की रिक्वारिमेंट नहीं है इसके साथ दो बटन आते हैं एक लौर बटन इक अपर बेटन और यह कस्टमाइजबल भी बटन से आप इसको कस्टमाइज कर सकते हैं आपकी सबसे एकोडिंग तो लाइट विदाउ चार्ज एडवांस स्टाइलेस है यह है यूस्बी टाइप-C कनेक्टर दो कनेक्टर्स दिया है माइक्रो यूस्बी और यूस्बी टाइप-C यह 10 निब्स है रिप्लेस्मेंट के तौर पे वारंटी कार्ड यह थैंक्यू कार्ड इसको आपको टैबलेट कु यूस करना है कैसे अप स्टार्ट कर सकते हैं यूसिंग एक एक एंडरॉड डिवाइस के लिए उप कनेक्ट और आपको वाय फाइवाई जो है उसको कैसे अपको अपको एक्तिवेट कर सकते हैं यह यह वाइपई रिसीवर और यह है निप रिमुवर कि इसको ऐसे यूज कर सकते हैं इसमें निप को पकड़ के आप जो और से की चेंगे तो निप रिमुव हो जाएंगी और आप दूसरी निप फिक्स कर सकते हैं अब आते हैं हम पेंटाप्ले की तरफ लाइट यह पैकेजिंग रिमुव करने के पाद अब देख सकते हैं एक दम मैट ब्लैक फिनिश इसे यूज करने के लिए सबसे पहले आपको इसका कवर निकालना होगा कि जो यह कावर प्रोटेक्शन है वह आपको निकालना होगा तभी आप इसको यूज कर पाएंगे हम सबसे पहले इसका कवर रिमुव करते हैं तो बढ़िया फ्लैक फिनिश मैट फिनिश है लाइट वेट है इजी टू यूज है आप इसके लेफ्ट साइड में देखेंगे तो एट प्रोट कट कीज दी गए है जिसे आप कस्टमाइज कर सकते हैं आपके यूज के राइट सेड में एक्सपी पेंड का ब्रैंडिंग पीछे सिंपल ब्लैक फिनिश और चार लॉंग रबर पैड्स जो अप इसको अच्छी ग्रीप देते हैं स्किड नहीं होता सबसे पहले हमें इसके ड्राइवर इंस्टॉल करने होंगे ड्राइवर कैसे इंस्टॉल करने हैं आपको गूगल में एक्सपी एक्सपी पेंड साइट पर जाना है यहां पर इसकी प्राइस सब्सक्राइब करेंगे तो आपको कर्म से कम 500 रुपी की सेविंग होगी अगर आप फेस्ट्यूल में लेंगे तो और भी ज़्यादा सेविंग हो सकती है किक है यहां से आपको शॉफ्ट्वेर से आपकर डाउनलोड करने हैं यहां पर आपको ओर विंडोस दोनों की लिए सॉफ्ट्वेर ड्राइवर मिल जाएंगे दोनों के लिए ड्रार मिल जाएंगे तो यह अपनासरेज है तो अर्षीरी में देन को 010247 और यह 7 बेनले लेप साइड में मैन्यूल और क्विक डाउनलोड है जिसमें आप 2.4 G Wi-Fi डिवाइस कैसे आपको करना है राइट साइड में आपके ड्राइवर से जो उपर के तीन दिख रहे हैं तीन चार दिख रहे हैं वह मैक के लिए है और यहां से आप मैक के लिए डाउनलोड कर सकते है नीचे विंडोस के लिए है और नीचे कुछ और भी ऑपरेटिंग से मेंली आपने को मैक और विंडोस ही यूज होता है तो इसके बाद हम चलते हैं जो अपने इंस्टॉल करने के बाद यह कुछ ऐसा इंटरफेस है इस सॉफ्ट्वेर का तो इसमें तीन सेटिंग्स आप क कर सकते हैं आइडियली यह डिफॉल्ट सेटिंग में अच्छा है पेन सेटिंग्स में आपको जो दो बटन्स दो बटन्स है वह आप कस्टमाइज कर सकते हैं बाइडिफॉल्ट यह पेनी रिजर्फ पहला दूसरा राइट क्लिक के लिए यूज जाता है आपको इसमें यह मैक्सीम मैंने क्विप्रेस किया 8191 को यहां पर दो ऑप्शन से मौट और मिंक मौड में आपको सिर्फ यह माऊस के साथ अप राइड भी कर सकते तो यह विंडूस इंक आप रहना सहिए और डिफल्ट यह विंडोजिंग पर ही रहता है यहां पर कुछ और सेटिंग्स सबसे पहला है कीवोड बटन बी जो है ड्राउइंग के लिए ब्रश का काम करता है तो आप जैसे बटन दबाएंगे तो ब्रश ओपन हो जाएगा करने के लिए होता है और प्रेस करके आपको दिख भी जाएगा कि कौन सा की आप अगर समझों आप की तरफ नहीं देख रहें तो भी आप प्रेस करके बाद आपको मैसेज डिस्पले हो जागा जैसे यह कंट्रोल से जूम इन जूम आउट फो कंट्रोल पैनल इस प्रकार से वी क्या सकते है अगर इसमें अभी कस्टमाइज का ऑफशन लिया यहां पर जो दौपडौन में आपको चून्र aula है यहां अबिया Unity कि कर सकते हैं जो भी हुदफर आपको चाहिए वह कर सकते हैं इसको एकस्स प्रेस में अगर टाइप कर दाल करद नहीं जैसे के अंडू होता है तो यह अल्रीड एक बटन है लेकिन फिर भी एक कस्टमाइज भी जैसा यहां पर रेडू भी लगा सकते हैं जो आपको लगाना है तो कंट्रोल जेट जहां पर आप देख रहें कि आ गया तो इसको एक्ट्रोल में यूज हो रहा है कि यह भी देखते है तो इस पेंसे मैं लिखता हूं हाई और कुछ ड्रॉब कर लेता हूं अब इस बटन को मैं दबाऊंगा के वन को जो कि हमने कंट्रोल जेट का दाव है आप निचे देख सकते कि वह कंट्रोल जेट काम करना है इस प्रकार से आप कोई भी बटन एक्स आप सेट कर सकते हैं कोई भी की चेंज कर सकते हैं तो यह होगा कस्टमाइजेशन के बारे में की एक उपर बटन है जिससे आप कुछ फीचर्स डिजेबल भी कर सकते हैं जैसे कि डिजेबल एक्स्प्रेस की हो सकता है कि आप कुछ ड्रॉ कर रहे हैं और की कोई की दब जाए तो आपका थोड़ टाइब सी के लिए जगा है और एक पावर बटन है तो सबसे पहले अपना ट्रेडिशनल वे में करेक्टर से में करके आपको बताता हूं यस्बी और टाइप सी केबल इसको करनेट करने के बाद और यह पावर बटन ओन करेंगे तो चालो हो जाएगा प्रकर से आप इजील आप इससे कर सकते हैं ड्राविंग भी कर सकते हैं यह आर्टिस्ट के लिए बहुत ही बड़िया पेंट टैबलेट है अगर सुरी मेरा ड्राइंग इतना अच्छा नहीं है लेकिन फिर भी जो ड्राव आर्टिस्ट है उसके लिए बहुत फाइदेमन होगा तो आप कोई भी कर सकते हैं बहुती सिंफल और बहुती फ्रैक्शन सेकंद में आपको कोई जीरो लाग है इसमें इतना स्मूद और एकदम पेपर पे ड्राव कर रहे हैं उससे भी बड़िया एक्स्परियंस में तो कहना चाहता हूं भी कर सकते हैं को कोई पड़ाते पड़ाते आपको इमेज लेना है इमेज भी ले सकते हैं जैसे एक इसमेलर टैप में अगर पढ़ाते हैं तो आप पावरपाइंट पे भी आप कुछ लिख सकते हैं करसर को की तरह यूज कर सकते हैं आपको जो भी बीच में पॉइंट्स आपके पुटप करने हैं आप राइट कर सकते हो और यह इतना कंविनियंट है अभी समझो आप यह कोई ड्रॉविंग है उसको आप राउंड करके चू पर कुछ भी लिख सकते हैं या पॉइंटर की तरह भी आज यूज कर सकते हैं आप कुछ अंडरलाइन कर सकते हैं कुछ राइट कर सकते हैं आप आपके ओडियंस को करनेट करके रख सकते हैं इस पैंट से कुछ पॉइंट्वाइज भी लिख सकते हैं आप कुछ पॉइंट से भी बता सकते हैं मिन वैल आप आप पड़ा रहे हो तो आप इमेज या जो भी आपका ड्राइगराम है एक कंट्रोल जूम आउट भी बटन के साथ कर सकते हो अगर आपको एक्जिट करेंगे तो वह सेव भी नहीं होता है आपको पाउरपेंट अगले बार फिर से यूज़ करने के लिए अब मैं पताता हूं आपको यह मोबाइल के साथ कैसे वर्ग करता है यूज़ बी टाइप सी है करेक्टर से करेक्ट कर दिया और सिंपली आप जो चाहिए वो कर सकते हैं जैसे कि यह मैं ड्रॉब कर रहा हूं यह मोबाइल में एक एप्लिकेशन डावलोड किय और इस फ्री टु यूज आप है android में आप इसका यूज कर सकते हैं आप कोई भी जैसे नोट है या तो आपका पेंट वो यूज कर सकते हैं तो यह है autodesk sketchbook यह कुछ free applications हैं आप android यूज कर सकते हैं मैं यह और फ्री है Android के लिए इस प्रकार आप कुछ पेंटिंग कर सकते हैं ड्राव कर सकते हैं नोट्स बना सकते हैं कुछ अप्लिकेशन्स मैं यहां पर विंडोज के लिए बताया है तो गूगल जांबोर्ड माइक्रोसफ वाइड बोर्ड यह और अट्वर्ड डिस्क जोग यह थोड़ा बढ़िया से आपको वर्क कर सकते हैं आपके पेंट टैप से और आप पड़ा सकते हैं ट्यूशन्स ले सकते हैं अब टो यह विडियो आप को कैसा लगा अगर अच्छा लगा हो तो लाइक किजिए यह कुछ यूजेस और ओन।मेंटमेकिंग आट वर्कॉट ड्राइंग पंटिंग सेयाब कर सकते हैं अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक किजिए और चानल को नहीं हो तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, थैंक यू